डियर स्टूडेंट, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग twelfth class Bihar board की पहली prose Indian civilization and culture के most important objective question answer को पढ़ेंगे और ये इस सीरीज का चौथी वीडियो है। पहले के तीन वीडियो में हम लोग indian civilization and culture को लाइन बाय लाइन पढ़ चुके हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। और इस वीडियो में मैं आपको ऑब्जेक्टिव के जो फैक्ट्स होते हैं ना वो भी बताऊंगा और साथ में ऑप्शन वाइज भी ऑब्जेक्टिव आपको करवाने वाला हूं और वही सारे क्वेश्चन करवाऊंगा जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट है और आपके एग्ज़ाम में आने वाला है। बिल्कुल एग्ज़ाम ओरिएंटेड क्वेश्चन इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको फैक्ट्स याद रखना है और मैं आपको ऐसे बताऊंगा कि आपको समझ आएगा कि आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है और आप उन क्वेश्चन को कैसे हैंडल करोगे। तो पहला पॉइंट है, Indian civilization and culture is an essay which has been written by Mahatma Gandhi. तो कभी कभी आपके एग्ज़ाम में ये पूछा जाता है कि कोई भी प्रोज होता है ना, पूछा जाता है कि ये प्रोज ऐसे है कि स्टोरी है कि स्पीच है। तो आपको याद रखना है कि indian civilization and culture एक ऐसे है, ठीक है। और कभी कभी ये भी पूछा जाता है कि इस प्रोज को किसने लिखा है, तो आपको तो पता है महात्मा गांधी। तो यहाँ से आपको समझ में आया क्वेश्चन कैसे पूछे जाएंगे। मैं आपको ऑब्जेक्टिव भी आगे करवाने वाला हूँ, बीस से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव इस वीडियो में देखेंगे। दूसरा पॉइंट है, he was born in eighteen sixty nine and died in nineteen forty eight. मतलब आपको ये भी याद रखना होगा कि कोई भी राइटर जो काफ़ी फेमस है तो उनका जन्म और उनकी मृत्यु, तो ये तो हमारे फादर ऑफ नेशन है, तो ये आपको हर हालत में याद रखना होगा कि इनका जन्म कब हुआ था और इनका मृत्यु कब हुआ था। तो ये दूसरा पॉइंट भी आपको बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, तो आप ये याद रखिएगा। कोई भी प्रोज और पोएट्री पढ़ते हैं तो उसका ये दोनों चीज़ तब इम्पोर्टेंट होता है जब वो राइटर बहुत ही ज़्यादा फेमस हो। तीसरा है, Gandhi ji is known as the father of nation और बापू, तो ये तो ऐसे ही सबको को पता है। चौथा पॉइंट, ही यूज्ड, मतलब जो गांधी जी ने प्रयोग जो किया था ट्रूथ एंड नॉन वायलेंस, सत्य और अहिंसा का एक प्रमुख हथियार के रूप में ब्रिटिश रूल के विरोध में, ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट में ये प्रयोग किया था। तो आपके क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछे जा सकते हैं कि गांधी जी ने प्रमुख हथियार के रूप में किस चीज़ का उपयोग किया, तो आपको बताना है ट्रूथ और नॉन वायलेंस। तो आपको ऐसे फैक्ट्स याद रखने हैं।
और आपको ना नोट्स इसी तरीके से बनाना है। ये है ऑब्जेक्टिव पढ़ने का सबसे अच्छा तरीका। उसके बाद आप उस ऑब्जेक्टिव को ऑप्शन वाइज भी पढ़ेंगे तो आपको पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। तो जब भी आप पढ़ते हैं क्लास में प्रोज या पोएट्री तो आपको इस तरीके से line by note line notes ज़रूर बनाने हैं। क्लियर है? जो आपके टीचर होंगे वो बताएंगे कि कौन सा इम्पोर्टेंट लाइन है, यहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं। अगला पॉइंट है his autobiography my experiment with truth. अब आपको याद रखना है कि महात्मा गांधी की एक ऑटोबायोग्राफी थी, मतलब जीवनी, जिसका नाम था माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ। तो आपको पूछ सकता है कि माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ क्या है, जीवनी है, किनकी है, महात्मा गांधी की। ऐसे क्वेश्चन बहुतों बार पूछे गए हैं। अगला पॉइंट है he wrote numerous articles for Young India. अब ये यंग इंडिया एक मैगजीन था, आपको मैंने बताया था प्रोज पढ़ाते समय, जो हम जब हमारा भारत स्वतंत्र हो रहा था, जब संघर्ष चल रहा था, तो उस समय ये पत्रिका छपती थी। उसमें महात्मा गांधी ने बहुत सारे आर्टिकल लिखे थे। तो आपको क्वेश्चन पूछ सकता है कि यंग इंडिया क्या था, या फिर महात्मा गांधी ने आर्टिकल कौन से पत्रिका के लिए लिखा है ना। तो आपको ये दोनों बातें याद रखनी है, ठीक है। अगला पॉइंट है our ancestors were satisfied with a small village. हमारे जो पूर्वज थे वो छोटे शहरों में, छोटे छोटे शहरों में संतुष्ट थे। तो ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि हमारे पूर्वज इन छोटे शहरों में संतुष्ट थे या फिर ना थे, किसी भी तरीके से। तो आपको फैक्ट्स याद रखने हैं, सिर्फ ऑब्जेक्टिव लगवाने से, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने से आपके कंसेप्ट क्लियर नहीं होंगे। पूरा आप डिटेल में पढ़िएगा जब प्रोज, तो वहाँ से आपको ये लाइन छाट लेने हैं। अगला पॉइंट है simple living and high thinking. तो मैंने आपको बताया था ये एक कहावत है, ये एक विचार है जो कि वेस्टर्न फिलोसफर ने दिया था। तो ये जो प्रोवर्ब है ना, ये indian civilization पे बिल्कुल सूट करता है। तो ये बातें आपको याद रखनी है। अगला पॉइंट है he was a spiritual leader than politician. मतलब गांधी जी के बारे में बोला जा रहा है कि ये राजनेता से ज़्यादा आध्यात्मिक नेता थे। मतलब ये संस्कार के बारे में ज़्यादा बताते थे, आत्मा के बारे में बताते थे, भगवान ईश्वर के बारे में बताते थे। ये कहने का मतलब ये पॉलिटिशियन से ज़्यादा स्पिरिचुअल लीडर माने जाते थे। तो ये बातें भी पूछ सकता है, आपको पूछ सकता है कि इनमें से कौन है जो कि स्पिरिचुअल लीडर हैं पॉलिटिशियन से ज़्यादा, ठीक है। तो ये सारे बातें आपको याद रखनी है। अगला पॉइंट है pharaohs were ruler of ancient Egypt. तो आपको पूछ सकता है कि फरोज कौन थे, तो ये प्राचीन मिस्र के रूलर्स थे, शासक थे। क्लियर। चलिए तो आपको जब भी पढ़ना है ना तो नोट्स ऐसे बनाना है। अगर आप नोट्स को डाउनलोड करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपको ये नोट्स बना बनाया मिल जाए, तो ये हर बार मतलब हर एक बार अपडेटेड Updated और रिवाइज्ड, मतलब हर साल के लिए मैं इसे अपडेट कर देता हूँ और रिवाइज कर देता हूँ। जो भी इम्पोर्टेंट होता है वो मैं डाल देता हूँ, फिर से नया कर देता हूँ। तो ये नोट्स मैं अपडेट कर चुका हूँ, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ग्यारहवां नंबर पॉइंट है सिविलाइजेशन मीन्स, मतलब सिविलाइजेशन का मतलब है the state of development, मतलब विकास की स्टेट स्थिति ऑफ अ ह्यूमन बीइंग, मानव जाति का जब विकास हो रहा है वही सिविलाइजेशन है। तो ये सारे बातें आप याद रखिएगा। India's glory is that it remains immovable, मतलब भारत की जो शान है, भारत की जो आन है, ये है कि ये आज भी अस्थिर है, मतलब आज भी अपनी सिविलाइजेशन वहीं पे रखी हुई है। तेरह नंबर है our ancestors enjoyed true home rule. आपके क्वेश्चन में आ सकता है कि हमारे जो एंसेस्टर थे वो कैसे किस तरह के रूल्स को एंजॉय करते थे, फार्मिंग रूल को, या फिर ऐसे ऑप्शन आ सकते हैं। तो आपको याद रखना है ट्रू होम रूल। फिर अगला पॉइंट है mind is a restless word है that has been taken from. ये क्वेश्चन ऐसे है लिखा हुआ, mind is a restless word has been taken from by indian civilization and culture. यहाँ पे बाई नहीं होगा, ये मिस प्रिंट है। आप ये समझिए taken from Indian civilization and culture by Mahatma Gandhi, ऐसे होना चाहिए। आप यहाँ पे समझ लीजिए कि क्वेश्चन कैसे आएगा। आपका क्वेश्चन आ सकता है कि ये जो mind is a restless word है ये कहाँ से लिया गया है, पहला टाइप। दूसरा पूछ सकता है ये किसने लिखा है, ठीक है। तो ये बातें आपको याद रखनी ही होगी और बहुत ही इम्पोर्टेंट ये लाइन है। अगला है modern civilization is the worship of material. तो जो आधुनिक सभ्यता है ये है संसाधनों की पूजा है, मटेरियल्स की पूजा, वस्तुओं की पूजा है। तो आपके एक ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है कि मॉडर्न सिविलाइजेशन किसकी पूजा है या फिर वस्तुओं की पूजा कौन से सिविलाइजेशन है, है ना। तो आपको ऐसे पढ़ना है लाइन बाय लाइन, क्लियर। और आपको एक बात और याद रखिए, मॉडर्न सिविलाइजेशन को हम वेस्टर्न सिविलाइजेशन कहते हैं और इसी मॉडर्न सिविलाइजेशन को हम लोग यूरोपियन सिविलाइजेशन भी कहते हैं, ठीक है। तो ये सारे बातें आपको याद रखनी है क्योंकि नाम बदल के भी क्वेश्चन आ सकते हैं। तो आप अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए, मॉडर्न सिविलाइजेशन, वेस्टर्न सिविलाइजेशन और यूरोपियन सिविलाइजेशन एक ही है।
अगला पॉइंट है our ancestors saw that large cities are snare and encumbrance. कहते हैं हमारे पूर्वज ने देखा था कि जो बड़े शहर हैं वो एक जाल की तरह हैं और एक बेकार की बोझ की तरह है। मैंने आपको पढ़ाया था ना, तो ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं कि हमारे पूर्वजों ने बड़े शहरों के बारे में क्या कहा, मतलब क्या देखा। तो ये सारे पॉइंट आपको याद रखना होगा। अगला पॉइंट है Indian civilization is based on a belief in God. अब जो भारत की सभ्यता है ये ईश्वर में विश्वास पे आधारित है। तो आपको यहाँ पे आपने देखा ना, मॉडर्न सिविलाइजेशन क्या है, वस्तुओं की पूजा। बट जो हमारे सिविलाइजेशन है मतलब indian civilization है, ये ईश्वर में आस्था को आस्था पर आधारित है, ईश्वर में विश्वास पर आधारित है। तो अब यहाँ भी अपनी कॉपी में नोट करिए, indian civilization, एशियन civilization या फिर ईस्टर्न सिविलाइजेशन, ये तीनों एक ही को यहाँ पे बताया जा रहा है। फिर से मैं बोल देता हूँ, indian civilization, ईस्टर्न सिविलाइजेशन और एशियन सिविलाइजेशन, ठीक है, ये तीनों तो ऐसे करके क्वेश्चन आ सकते हैं। अगला है civilization points out to man the path of duty. तो आपको पूछ सकता है कि सिविलाइजेशन जो मानव है उसको किस चीज़ को बताता है, तो सिविलाइजेशन मानव के कर्तव्य को बताता है, कर्म के रास्ता को बताता है। क्लियर। अगला पॉइंट है happiness is a largely a mental condition. अब कहता है हैप्पीनेस जो खुशियाँ हैं वो अगर देखें तो एक एक मानसिक स्थिति है, मन की स्थिति है। तो ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट लाइन है, ठीक है। तो ये सारे इम्पोर्टेंट लाइन को आपको पढ़ते समय ज़रूर नोट करना है। यहाँ पर मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बता रहा हूँ कि ऐसे आप ज़रूर करिएगा पढ़ते समय। क्लियर। आगे मैं ऑब्जेक्टिव भी करवाऊँगा, आप इस बात की टेंशन ना लें। अगला पॉइंट है our ancestors dissuaded us from luxuries and pleasures. कहता है कि हमारे जो पूर्वज थे उन्होंने हमको दूर रखा, हम किस चीज़ से, विलासतापूर्ण और जो खुशियों वाला ज़िंदगी था, ऐशो आराम वाली जो ज़िंदगी था, इससे हम हम लोगों को दूर रखा। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि हमारे पूर्वजों ने किस तरीके के लाइफ को किस तरीके के लाइफ से हमें दूर रखा है। क्लियर। अगला पॉइंट है the tendency of Indian civilization is to elevate moral being. कहता है कि जो भारत की सभ्यता है इसकी जो प्रवृत्ति है, जो इसका स्वभाव है, ये है नैतिकता को बढ़ाना, नैतिकता को प्रचार प्रसार करना। अब यहाँ पे एक बात और अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए, ये तो indian civilization का टेंडेंसी यहाँ पे लिखा हुआ है। अब यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, ऐसे मैं प्रोज में बताया हूँ वेस्टर्न सिविलाइजेशन का टेंडेंसी क्या है। तो यहाँ पे ये नैतिकता को बढ़ाता है ना, वो अनैतिकता को बढ़ाता है, ठीक है। तो आप याद रखिएगा वेस्टर्न सिविलाइजेशन इमोरलिटी को बढ़ाता है, ठीक है। चलिए, तो अभी और है इसमें, है ना, अभी और बातें हैं, मेरे को लगा उतना ही है। ट्वेंटी टू नंबर पॉइंट है, the Gujarati equivalent for civilization means good conduct. कहता है गुजराती में सिविलाइजेशन का मतलब है अच्छा व्यवहार। तो आपका एग्जामिनर क्वेश्चन में पूछ सकता है कि गुजराती में सिविलाइजेशन का मतलब क्या है, अच्छा व्यवहार, बुरा व्यवहार, कुछ भी पूछ सकता है। तो आपको ऐसे याद रखना है। ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है, our forefathers didn't invent machinery because these would these would make us lazy. कहता है हमारे पूर्वजों को हमारे पूर्वजों ने मशीनों का आविष्कार इसलिए नहीं किया क्योंकि इनको पता था कि ये आविष्कार हमको क्या बना देगा, लेजी बना देगा, हमको आलसी बना देगा, हमको गुलाम बना देगा। क्लियर है? तो क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि हमारे पूर्वजों ने मशीनों का आविष्कार क्यों नहीं किया, क्योंकि ये हमें सुख देंगे, क्योंकि ये हमें खुशियाँ देंगे, क्योंकि ये हमें गुलाम बनाएंगे। ऐसे क्वेश्चन आएंगे, तो आप इन बातों को याद रखिए। अगला पॉइंट है, Gandhi ji completely dominated Indian politics from nineteen fifteen to nineteen forty eight. मतलब गांधी जी जो थे भारतीय पॉलिटिक्स में पूरी तरीके से अपना प्रभाव डाल चुके थे। कब से कब? उन्नीस सौ पंद्रह से लेकर उन्नीस सौ अड़तालीस तक। तो ये क्वेश्चन भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है। अगला पॉइंट है, the charge against India is that her people are so uncivilized, ignorant and stolid. यहाँ पे याद रखिएगा, भारत के विरोध में ये आरोप लगाया जाता है कि यहाँ के लोग असभ्य हैं, अनपढ़ हैं और बहुत ही जिद्दी हैं। तो आपको पूछ सकता है कि ये लाइन कहाँ से लिया गया है, या फिर आपको पूछ सकता है कि भारत के बारे में जो जो वेस्टर्न लोग हैं वो कैसे आरोप लगाते हैं, कैसे भी क्वेश्चन आ सकता है। ट्वेंटी सिक्स नंबर है, Gibbon is associated with Italy. आपको पूछ सकता है कि गिबोन कौन था या फिर ये किसके साथ एसोसिएटेड था, तो ये इटली के साथ। अब यहाँ पे एक ग्रामर का चीज़ बता देता हूँ, एसोसिएटेड के बाद आता है विद प्रीपोजिशन, ठीक है।
अगली पॉइंट है Gandhi ji says I am not hater of West. तो आपका क्वेश्चन में ऐसे आ सकता है कि I am I am not hater of West, ये कहाँ से लिया गया है, किस प्रोज से ये लाइन ली गई है। तो आपको याद रखना है indian civilization and culture से लिया गया है। या फिर पूछ सकता है कि ये लाइन को किसने कहा है, तो गांधी जी ने कहा है। क्लियर। अगला है the invention of fire proved a milestone in our development. कहता है कि जो आग का जो आविष्कार है ये हमारे विकास में एक माइल स्टोन था। माइल स्टोन समझते हैं, जैसे कोई भी चीज़ की शुरुआत होती है तो उस शुरुआत में पहली जो पहला जो सक्सेस होता है उसको हम कहते हैं माइल स्टोन। ऐसे ये क्वेश्चन इस प्रोज का नहीं है, ठीक है, बट यहाँ पे डाला हुआ है तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन आपका बुक में ही है, मतलब आपके सिलेबस का ही है। क्लियर। चलिए, तो मैंने आपको टेलीग्राम पे एक क्वेश्चन पूछा था जब मैं आपको प्रोज पढ़ा रहा था, तो देखिए कितने कम स्टूडेंट आंसर देते हैं, लोग पढ़ते ही नहीं ठीक से समझ। जब मैं पढ़ा रहा होता हूँ तो ध्यान से सुना करिए। देखिए मैंने पूछा था according to Gandhi ji Indian civilization is based on belief in. तो मैंने अभी बताया ना, गांधी जी के अनुसार भारतीय सभ्यता है वो किस चीज़ में विश्वास रखती है, किस चीज़ पर आधारित है, तो ईश्वर पे। तो यहाँ पर देखिए ट्वेंटी फोर परसेंट जो स्टूडेंट है वही सही आंसर दे रहे हैं, तो यहाँ पर आंसर होगा गॉड। समझ आया? तो अगर आप टेलीग्राम पे जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, यहाँ पर मैं आपको क्यूज करवाता रहता हूँ। देखिए चार सौ छः नंबर का ये क्यूज है, तो यहाँ आप ज़रूर ज्वाइन करिए, या फिर आप टेलीग्राम पे बीरबल प्रसाद सर सर्च करके ज्वाइन कर लें। अब चलिए, अब फाइनली आ जाते हैं इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन पे। वो तो हमने फैक्ट्स पढ़ लिया, अपनी थ्योरी पढ़ ली, अब उसको यहाँ पे इम्प्लीमेंट करते हैं। पहला क्वेश्चन है the tendency of Indian civilization is to elevate. अब देखिए कहता है कि जो भारतीय सभ्यता है इसका प्रवृत्ति, इसका स्वभाव, इसका टेंडेंसी क्या है, तो मैंने आपको अभी बताया है ना, ये मोरल बीइंग मतलब नैतिकता को बताता है। तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर है। देखिए क्वेश्चन में ऐसे आएगा स्पिरिचुअलिटी, आपको लगेगा कि इसमें आध्यात्मिक की बात हुआ है, तो ये ना हो जाए कहीं ना, है ना, क्योंकि indian civilization स्पिरिचुअलिटी से भी जुड़ा हुआ है। लेकिन हमारे प्रोज में साफ साफ बताया गया है कि जो indian civilization है वो नैतिकता को बढ़ाता है, मोरल बीइंग को बढ़ाता है, और जो वेस्टर्न सिविलाइजेशन है वो किसको, वो इमोरलिटी को, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है। इस क्वेश्चन में ऑप्शन ए सही है।
दूसरा नंबर क्वेश्चन है modern civilization is the worship of. अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो मॉडर्न सिविलाइजेशन है वो किस चीज़ की पूजा है। तो पहला ऑप्शन है गॉड, ये तो भगवान की पूजा नहीं है। साइंस, साइंस की पूजा हो सकती है मॉडर्न सिविलाइजेशन, लेकिन आपका प्रोज में डायरेक्ट लाइन लिखा हुआ है modern civilization is the worship of materials, मतलब संसाधनों की पूजा है, वस्तुओं की पूजा है। तो दूसरा नंबर क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी। तीसरा नंबर क्वेश्चन है Mahatma Gandhi wrote numerous articles. अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछ दिया ना कि महात्मा गांधी ने बहुत सारे आर्टिकल लिखा है, न्यूमरस आर्टिकल। अब किस चीज़ के लिए लिखा है, फॉर। तो आपको मैंने बताया था एक पत्रिका छपती थी, उसका नाम था यंग इंडिया। तो ऑप्शन बी आपका सही आंसर है। उसके बाद फोर नंबर क्वेश्चन देखते हैं, who were satisfied with a small village. अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछ दिया, देखिए कि कौन लोग थे जो कि छोटे गांव में संतुष्ट थे। तो मैंने आपको अभी थ्योरी पढ़ाया है, अभी फैक्ट्स पढ़ाया है। आर एंसेस्टर्स, हमारे जो पूर्वज थे वो छोटे गांव में खुश थे, मतलब संतुष्ट थे। तो फोर नंबर क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी। अब देखिए यहाँ पे दिया हुआ ऑप्शन में फार्मर्स है, तो कहीं ना आपको लगे कि छोटे गांव में फार्मर्स खुश होते थे, है ना। तो जब आप प्रोज को ठीक से पढ़िएगा, नोट ठीक से बनाइएगा, तो आपको पता चलेगा कि इसका सही आंसर कौन है। ऑप्शन सी होगा सही आंसर। पांचवा नंबर क्वेश्चन है plain living and high thinking is the motto of. कहता है कि जो प्लेन लिविंग है, जो सादा जीवन उच्च विचार है, प्लेन लिविंग हाई थिंकिंग, ये मोटो है, एक विचार है, एक कहावत है, किन का? तो कईयों को लग सकता है महात्मा गांधी का, है ना, ऑप्शन में दिया हुआ है, जबकि गलत है, है ना। ये वेस्टर्न फिलोसफर का है। ऑप्शन बी होगा सही आंसर, यानी पाँच नंबर क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी। चलिए छः नंबर क्वेश्चन है according to Gandhi ji European civilization will mean. अब देखिए गांधी जी कहते हैं, तो आपको जब भी क्वेश्चन आएगा ना तो ऐसे लिखा हुआ आएगा अकॉर्डिंग टू गांधी जी या फिर according to Indian civilization and culture, तभी तो आपको पता चलेगा कि किसके अनुसार। तो यहाँ पे कह रहा है कि गांधी जी के अनुसार जो यूरोपियन सिविलाइजेशन है उसका मतलब क्या है। तो उसका मतलब मैंने आपको प्रोज में ही पढ़ाया था। गांधी जी कहते हैं कि यूरोपियन सिविलाइजेशन का मतलब है इंडिया को बर्बाद कर देगा अगर आप यूरोपियन सिविलाइजेशन को कॉपी करने का प्रयास करते हैं। तो ये सेम लाइन लिख था ना लिखा हुआ, तो यहाँ पे होगा ऑप्शन बी, रिउन का मतलब होता है बर्बाद करना। छः नंबर क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी।
अब यहाँ पे देखिए ये नहीं कर देना है, ब्लेस का मतलब होता है आशीर्वाद, वरदान, है ना, और कर्स का मतलब होता है श्राप। तो यूरोपियन सिविलाइजेशन इंडियन के लिए ना ही वरदान है ना ही श्राप है। तो ऐसे ऑप्शन आएंगे आपको कंफ्यूज करने के लिए, ठीक है। अभी फ़िलहाल छः नंबर क्वेश्चन के लिए सही आंसर है ऑप्शन बी। चलिए आगे चलते हैं। सातवां नंबर क्वेश्चन है pharaohs were rulers of ancient. अब कहता है कि जो फरोज थे ये शासक थे, तो ये प्राचीन मिस्र के थे। तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन ए, इजिप्ट। आठवां नंबर क्वेश्चन है Indian civilization and culture is a, और और यहाँ पे ऑब्लिक में है and which has been written by Mahatma Gandhi. तो मैंने आपको बताया था indian civilization and culture एक ऐसे है, तो यहाँ पे होगा ऑप्शन सी, यानी Indian civilization and culture is an essay which has been written by Mahatma Gandhi. अगला है civilization means the state of development of, तो मैंने आपको बताया था सिविलाइजेशन का मतलब है कि मानव जाति का विकास की स्थिति, है ना, उसका स्टेट। तो ऑप्शन ए होगा नाइन नंबर क्वेश्चन के लिए आंसर होगा ह्यूमन बीइंग्स, ऑप्शन नाइन का पहला नंबर ऑप्शन यानी ऑप्शन ए। अगला है according to Indian civilization and culture civilization points out, है ना, कहता है कि भारतीय सभ्यता और संस्कृति जो आपका चैप्टर है उसके अनुसार जो सिविलाइजेशन है वो किस बात को बताता है। देखिए यहाँ पे याद रखिएगा ये फ्रेज है पॉइंट आउट, मतलब होता है कि इशा की ओर इशारा करना या फिर की ओर या फिर कुछ बताना, है ना, निर्देशित करना। तो यहाँ पे होगा to man the path of duty, यानी ऑप्शन सी, सॉरी यहाँ पे होगा ऑप्शन डी, यानी दसवां नंबर क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी। अगला है I am not hater of beast this line has been taken from. तो देखिए जब आप पूरा डिटेल में पहले से पढ़े होंगे ना पूरे कंसेप्ट से, तो आप हर एक क्वेश्चन को कर पाइएगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा है कि I am not hater of beast ये जो लाइन है कहाँ से लिया गया है। तो यहाँ पे तो आपने पहली प्रोज ही अभी पढ़ा है, जब पूरा पढ़िएगा तब आपको कन्फ्यूजन होगा। तो अभी ग्यारह नंबर क्वेश्चन के लिए सही आंसर है option A, Indian civilization and culture से ये लाइन लिया गया है।
अगला है our ancestors dissuaded us from, हमारे पूर्वजों ने किन चीज़ों से दूर रखा हम लोगों को। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए, है ना, विलासतापूर्ण और जो ऐशो आराम की जो ज़िंदगी थी, लग्जरियस और प्लीजर्स लाइफ था, उससे हम लोगों को दूर रखा है। अब देखिए यहाँ पे ऐसे ऑप्शन है कि लोग यहाँ पे फंस सकते हैं। ऑप्शन बी में लिखा हुआ है मोरल थिंग्स, मतलब नैतिक चीज़ों से। तो ऐसा बात नहीं है, हमारे पूर्वजों ने तो नैतिक चीज़ों को सिखाया है और हमारे सिविलाइजेशन ही है इसको आगे बढ़ाता है नैतिक चीज़ों का। तो यहाँ पे कह कह रहा है डिसुएडेड, माने हमको दूर रखा है उस चीज़ से। तो यहाँ पे ऑप्शन ए ही सही आंसर होगा। थर्टीन नंबर क्वेश्चन है my experiment with truth. तो कह रहा है कि जो my experiment with truth है ये एक और एन ऑटोबायोग्राफी, ये एक ऑटोबायोग्राफी है, एक जीवनी है किन का। तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन बी महात्मा गांधी का। अब यहाँ पे एक बात बता देता हूँ, जब कोई किसी पर्सन के बारे में लिखता है तो उसको कहते हैं बायोग्राफी। बायो का मतलब होता है जीवन और ग्राफी का मतलब होता है राइट, लिखना। लेकिन अगर कोई पर्सन अपने ज़िंदगी के बारे में खुद लिखता है तब उसको बोलते हैं ऑटोबायोग्राफी। क्लियर। चलिए अगला पॉइंट है according to Indian civilization and culture happiness is largely a. तो देखिए आया ना कि भारतीय सभ्यता और संस्कृति जो प्रोज पढ़ना है उसके अनुसार बताइए कि जो खुशियां हैं, जो हैप्पीनेस है वो क्या है, लार्जली आ। तो देखिएगा यहाँ पर होगा मेंटल कंडीशन, ऑप्शन डी होगा। ऑप्शन ए को जरा देखिए, लिखा हुआ है मेंटल प्रॉब्लम। तो आप देख लीजिएगा कि कौन सा ऑप्शन सबसे ज़्यादा सही है। तो यहाँ पे होगा ऑप्शन डी होगा, mental condition. Fifteen number question है according to Indian civilization and culture Gibbon is associated with. अब यहाँ पे पूछ रहा है कि भारतीय सभ्यता और संस्कृति जो प्रोज है उसका अनुसार बताइए। ऐसे तो उसके अनुसार क्या, यहाँ पे पूछ रहा है गिबॉन कौन थे और किसके साथ ये जुड़े हुए थे। तो इसका आंसर होगा option B, it associated with Italy. अगला क्वेश्चन है our forefathers didn't invent machinery, हमारे पूर्वज मशीनों का आविष्कार करना नहीं जानते थे। आ, हमारे पूर्वजों ने मशीनों का आविष्कार नहीं किया because, क्योंकि these would make us, क्योंकि ये ये जो आविष्कार है हम लोगों को क्या बना देता। तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन बी, लेजी बना देता।
अब बहुत से लोग यहाँ पे हैप्पी ना कर दें, है ना, कि ये मशीनें हमें खुश कर देती। अरे खुश कर देती तब तो वो आविष्कार करते ही, लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ कि our forefather did not invent machinery. हमारे पूर्वज जो थे मशीनों का आविष्कार इसलिए नहीं किए क्योंकि उनको पता था कि ये मशीनें हमें आलसी बना देगी। ऑप्शन बी होगा सही आंसर। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है, according to indian civilization and culture our ancestors enjoyed. कहता है कि प्रोज जो है आपका पढ़ने के लिए उसके अनुसार बताइए कि जो हमारे पूर्वज थे उन्होंने किस चीज़ को, किस चीज़ का आनंद लिया। तो यहाँ पे भी ऑप्शन कंफ्यूजिंग है। ऐसे तो आपने पढ़ा है तो आप डायरेक्ट लगाइएगा ऑप्शन ए में, ट्रू होम रूल सही आंसर होगा। अब देखिए ऑप्शन बी में है एशियंट culture, प्राचीन संस्कृति। तो कहीं किसी को लगे कि ये तो हमारा सिविलाइजेशन है तो इसी का आनंद लेते थे, ऐसा नहीं है। प्रोज में साफ साफ ये लाइन लिखा हुआ है कि our ancestors enjoyed true home rule, तो ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। एटीन नंबर क्वेश्चन है, according to indian civilization and culture Gujarati equivalent for civilization means. अब यहाँ पे कहता है कि गुजरात गुजराती में, गुजराती भाषा में सिविलाइजेशन का मतलब क्या है, तो अच्छा विचार, मैंने बताया था ना गुड कंडक्ट, तो ऑप्शन ए आपका सही आंसर है। अठारह नंबर क्वेश्चन का सही आंसर है गुड कंडक्ट, ऑप्शन ए। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, the mind is a restless bird the more it gets the more it wants. कहता है कि ये जो लाइन है ना, the mind is a restless bird, कहता है जो माइंड है, हमारा जो मन है, एक बेचैन पक्षी की तरह है, इसको जितना मिलता है उतना ही ज़्यादा चाहता है। अब यहाँ पे मैं टाइप करना भूल गया हूँ, बट बता देता हूँ मैं क्या यहाँ पे पूछना चाह रहा था। मैं पूछना चाह रहा था कि ये लाइन कौन सी प्रोज से ली गई है। तो आप जब सारे बुक का प्रोज पढ़ लेंगे, ऐसे तो आपको याद रहेगा अच्छे से पढ़ेंगे तो, ये कौन सी प्रोज से ली गई है, तो यहाँ पे आंसर होगा option A, Indian civilization and culture से। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है, the mind is a restless bird which always remains. अब देखिए इसी क्वेश्चन का अगला फॉर्म है, कह रहा है कि जो हमारा मन है ना एक बेचैन पक्षी की तरह है जो कि हमेशा क्या रहता है। तो गांधी जी कहते हैं ना कि इसको जितना मिलता है उतना चाहता है और ये कभी भी संतुष्ट नहीं होता है, ये इसको संतुष्टि मिलती ही नहीं। तो यहाँ पे आंसर होगा अनसेटिस्फाइड रहता है, तो ऑप्शन बी होगा बीस नंबर क्वेश्चन के लिए। अब किसी को ये ना लगे कि ऑप्शन डी होगा सेटिस्फाइड, तो ध्यान से सुनिए एक बार मैं फिर से बोलता हूँ। हमारा जो मन है एक बेचैन पक्षी की तरह है, इसको जितना मिलता है उतना ही ज़्यादा चाहता है और ये कभी भी मतलब हमेशा असंतुष्ट रहता है।
असंतुष्ट रहता है, मतलब इसको संतुष्टि नहीं मिलती है, असंतुष्ट। तो यहाँ पे होगा ऑप्शन बी होगा अनसेटिस्फाइड, और आपका बुक में ये लाइन बिल्कुल सेम लिखा हुआ है। तो अगर आप पीडीएफ या ई बुक लेना चाहते हैं या फिर प्रतिदिन क्यूज करना चाहते हैं तो आप Birbal Prasad sir Telegram channel को ज्वाइन करिएगा और इस टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। आज तक इतना ही। Thanks for watching, bye bye.